मछली के नाम सुन के आपके दिमाग में क्या आता है? ये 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 या फिर ये। लेकिन इन सबसे हटके मैं आप लोगों को तीस अलग अलग प्रकार के और सुंदर सुंदर मछलियाँ के दिखाऊँगा और उसके बारे में बताऊँगा, जिसको आप अपने घर में भी पाल सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। Number one, mono angel fish, जिसे फिंगर Fish भी कहा जाता है। एशिया और अफ्रीका के तटीय जल में पाई जाती है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और सुंदर है, जिसको आप अपने घर में भी रख सकते हैं। नंबर दो, angel fish. Angel fish एक मीठे पानी का प्राणी है। मूल रूप से यह दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है। नंबर तीन, ओरांडा Fish. ये सबसे सुंदर मछली की श्रेणी में आती है। इस मछली की विशेषता सिर की वृद्धि और हुड के लिए जानी जाती है। इन्हें गोल्डन Fish के नाम से भी जाना जाता है। इनकी उत्पत्ति एशिया, जापान और चीन के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। नंबर चार, सिल्वर डॉलर Fish. यह एक सामान्य नाम है। सिल्वर डॉलर एक शांतिपूर्ण स्कूलिंग प्रजाति है। यह अपना अधिकांश समय पानी के मध्य की ऊपरी सतह पर बिताती है। इसकी उत्पत्ति दक्षिण अमेरिका में पाई जाती है। नंबर पाँच, टाइगर अस्कर Fish. अस्कर एक मीठे पानी का मछली है और ये दक्षिण अमेरिका में मूल रूप से पाई जाती है। अस्कर अपनी अपनी आकर्षक रूप, बुद्धिमत्ता और चंचलता के कारण अमेरिका और यूरोप में लोकप्रिय है। नंबर छः, गोल्डन सेवरम, जिसे सिर्फ सेवरम के नाम से जाना जाता है। यह एक लोकप्रिय मीठे पानी का मछली है। यह सेवरम प्रजाति का एक रंग रूप है जो दक्षिण अमेरिका के अमेजन बेसिन में पाया जाता है। नंबर सात, स्वर्ण किंग गोल्डफिश। यह आम सुनहरी मछलियों के समान है, सिवाय इसके यह थोड़ी छोटी और पतली होती है और मुख्य रूप से इसकी लंबी गहरी कांटेदार पूंछ से पहचानी जाती है। यह मूल रूप से चीन, कोरिया और यूरेशिया में पाई जाती है। नंबर आठ, कॉपर अस्कर Fish. अस्कर एक विशाल पैटर्न वाली रिकिल्ड मछली है। ये वाला अभी उसका बच्चा है। ये फोटो कुछ समय पहले का है। एक मछुआरे ने इसको पकड़ा है। हमारे देश का नहीं है, बाहर का है। इसका वजन लगभग तीस के जी है। ये अधिक ब्राजील, कोलंबिया और फ्रेंच में पाया जाता है। नंबर नौ, कोपन कर्प मछली, जिसे हमारे भोजपुरी भाषा में पोठिया कहा जाता है। इस ग्रुप की प्रमुख मछलियों में से कतला, रोहू तथा नैनी मछलियाँ आती है। सभी मछलियाँ गंगा नदी में पाई जाती है। नंबर दस, ब्लू टेट्रा Fish. इसका आवास नरम अम्लीय पानी में रहती है। इसका गहरा ब्लू रंग सबसे चमकीला होता है। Number eleven, Shubham king fish. Shubham king fish यह एक प्रकार का क्रॉकर प्रजाति है जिसे King fish के नाम से जाना जाता है। प्रशांत महासागर में ऑस्ट्रेलिया के आसपास एक मछली पकड़ी जाती है जिसे शुभम King fish कहा जाता है। नंबर बारह, जैन गोरामिन। यह एक मीठे पानी का मछली है। ये मछली एशिया में मूल रूप से पाई जाती है। भारत के उपमहाद्वीप से दक्षिण की ओर पाई जाती है।
नंबर तेरह, टर्टल। इसके बारे में आप लोगों को पता ही होगा, इसके पीठ पर पसलियों से विकसित हुए ढाल जैसा एक कवच से पहचाना जाता है। इसका उम्र लगभग 300 साल से अधिक होता है। कछुओं की कई जातियां विलुप्त हो चुकी है, लेकिन तीन सौ सत्ताईस जातियां अस्तित्व में हैं। भारत की एकमात्र कछुआ संरक्षण परियोजना भीतरकनिका ओडिशा में अठारह सौ नवासी को प्रारंभ हुई थी। इस वीडियो में आप जो भी मछली देख रहे हैं उसको आप कैसे देख सकते हैं वीडियो के अंत में बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। नंबर चौदह, black tiger shark. Ground shark की तरह का ये एक प्रजाति है। यह लगभग सोलह फीट तक होता है, खासकर मध्य प्रशांत के द्वीपों के आसपास। इसका नाम इसके शरीर के नीचे काली धारियों से निकला है, जो बांध के पैटर्न से मिलता जुलता है। नंबर पंद्रह, पिराना Fish. पिराना बहुत ज़्यादा ताकतवर, तेज और सबसे ज़्यादा आक्रामक होती है। पिराना एक दक्षिण अमेरिका में पाई जाने वाली मछली की प्रजाति है। बर्फीले और समुद्र में पाए जाने वाली दुनिया भर के सबसे खतरनाक और आदमखोर मछली है। नंबर सोलह, रेनबो शार्क, जिसे इंद्रधनुष शार्क भी कहा जाता है। यह दक्षिण पूर्व एशियाई के मीठे पानी में पाई जाने वाली एक मछली की प्रजाति है। रेनबो शार्क इंडोचीन के मूल निवासी है। नंबर सत्रह, गोल्ड Fish. छोटी मीठी जल की मछली होती है। इसे एक पालतू जानवर के रूप में भी पाला जा सकता है। यह मूल रूप से चीन में पाई जाती है, लेकिन एशिया और यूरोप के अन्य भागों में भी देखा जा सकता है। नंबर अठारह, पैरोट Fish. तोता मछली चमकीले रंग की होती है, जो दुनिया भर के मुर्गा चट्टानों में तैरती है। इनकी करीबन अस्सी प्रजातियां हैं। यह अन्य मछलियों से अलग होती है। नंबर उन्नीस, एल्बिनो ऑस्कर Fish. ऑस्कर मछली एक समान आकार की होती है। ऑस्कर की कई नामों से भी जाना जा सकता है। Tiger oscar fish, velvet scaled और मार्बल स्किल्ड भी शामिल है। यह मूल रूप से दक्षिण अमेरिका में निवास करती है, लेकिन इस मछली को भारत, चीन और ऑस्ट्रेलिया में भी देखा जा सकता है। नंबर बीस, गोरामिन Fish. इन सब में से सबसे प्रसिद्ध और विशालकाय गोरामिन मछली है। यह दक्षिण पूर्व एशियाई में पाई जाती है। ये प्रजाति एक कॉम्पैक्ट अंडाकार मछली है। इसका वजन लगभग नौ केजी तक होता है। नंबर इक्कीस, प्रिंटेड कार्प Fish. इसके बारे में कोई जानकारी मौजूद नहीं है। नंबर बाईस, मिक्स कलरफुल चिचाइल्ड, जिसका हिंदी नाम रंगीन चिचाइल्ड मिला है। इसका नाम काफ़ी अजीब है। इस मछली में सभी कलर मिक्स होता है, इसीलिए इसको मिक्स कलरफुल कहा जाता है, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। नंबर तेईस, flower horn fish. Flower horn सजावटी एक्वेरियम मछली है। ये अपने चमकीले रंगों और विशिष्ट आकार के सिर के लिए प्रसिद्ध है। फ्लावर हॉर्न पहली बार उन्नीस सौ नब्बे में मलेशिया में देखा गया था।
नंबर चौबीस, milky carp. Milky carp Amur carp की तरह एक घरेलू प्रजाति है। इन मछलियों के तराजू पर कई तरह के पैटर्न और चमकीले रंग होते हैं। मिल्क कार्प को सफ़ेद मछली भी कहा जाता है। ये मछली भारत, चीन और तुर्किस्तान में पाई जाती है। नंबर पच्चीस, temple barb and albino temple barb. Albino temple barb जिसे एल्बिनो टिनफोइल बार्ब के नाम से भी जाना जाता है, ये एक प्रकार का बार्ब मछली है जिसका नाम चमकदार परावर्तक शक्लों के कारण रखा गया है, जो टिनफोइल के समान होते हैं। यह एक खाने वाली लालची मछली होती है। यह खाने के दौरान अपने मुंह को जितना हो सके उतना भोजन से भरती है। नंबर छब्बीस, albino tiger shark. Tiger shark दुनिया की चौथी सबसे बड़ी शार्क प्रजाति है। औसतन वजन लगभग तेरह सौ पाउंड तक हो सकता है और लंबाई पंद्रह फीट। अब तक की दर्ज की गई सबसे बड़ी टाइगर शार्क की वजन सत्रह सौ अस्सी पाउंड और लंबाई चौबीस फीट है। टाइगर शार्क को उनके कुंद सिर, दांतेदार कंघी के आकार के दांतों और रंगों से पहचाना जाता है। नंबर सत्ताईस, सिल्वर एरवाना। सिल्वर एरवाना एक दक्षिण अमेरिकी मीठे पानी की बौनी मछली है। सिल्वर एरवाना को कभी-कभी एक्वेरियम में भी रखा जाता है, लेकिन वे शिकारी होते हैं, इसलिए इन्हें बहुत बड़े टैंक की आवश्यकता होती है। नंबर अट्ठाईस, स्टिंगरे Fish. स्टिंगरे समुद्री जीव है जिनके शरीर चपटे और पूंछ नुकीली होती है। स्टिंगरे कई प्रकार के होते हैं। वे दुनिया भर में विभिन्न निकायों में पाए जाते हैं, जिनमें महासागर और मीठे पानी की झील और नदियां शामिल है। स्टिंगरे को खोजने के लिए सबसे आम स्थान उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। नंबर उनतीस। नंबर तीस। अगर आपको वीडियो में कुछ नया देखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो में आप लोगों को जो भी मछली दिखाए वो सब मछली पटना के चिड़ियाघर में देखने को आप लोगों को मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। पटना चिड़ियाघर का फुल वीडियो जल्द ही आने वाला है।